नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, कल शाम को आयोग के द्वारा एक प्रेस विज्ञप्ति को जारी किया गया, जिसके तहत जो एक बैठक में निर्णय लिया गया, जो पेपर आपका 22 जनवरी को होना था, अब वो पेपर आपका फॉरेस्ट गार्ड का 9 अप्रैल 2023 को किया जाएगा। यानी फॉरेस्ट गार्ड के पेपर को स्थगित यहां पर कर दिया गया है। कुछ बातें इस प्रेस विज्ञप्ति को लेकर के, डिसीजन को लेकर के यहां पर करेंगे और उसके बाद हमारी इस वीडियो को शुरू करेंगे, क्योंकि केवल आपका फॉरेस्ट गार्ड का पेपर पीछे गया है, जो आपका पटवारी का पेपर है वो आपके 12 फरवरी को ही होगा, यानी कि 20 से 25 दिन के बाद, तो उसकी तैयारी तो हमको करनी है। और साथ में जो आपका कनिष्ठ सहायक का पेपर है वो भी लगभग कंफर्म है आपका 5 मार्च को। तो ये पेपरों की डेट में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। कई सारे छात्रों को लग रहा था कि पटवारी और कनिष्ठ सहायक का पेपर भी पीछे चला गया है, तो जैसे आज सुबह के न्यूज़पेपर में भी एक खबर की पुष्टि हो चुकी है कि ये पेपर आपके समय पर होंगे, जो डेट इनके लिए बताई गई है। पटवारी का जो री एग्जाम होगा 12 फरवरी को ही आयोजित किया जाएगा। कुछ बातें जो ये फॉरेस्ट गार्ड का पेपर 3 महीने इसको पीछे कर दिया है, इसको लेकर के कई सारे जो छात्र हैं वो इसको लेकर के परेशान हैं, पेपर को स्थगित होने को लेकर के, और होना भी चाहिए क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स एक टारगेट को लेकर पढ़ाई करते हैं, एक तैयारी करते हैं कि मेरा जनवरी में पेपर है और उसके अकॉर्डिंग वो तैयारी करते हैं। और पेपर से 3 महीने पहले जब जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स होते हैं अपनी तैयारी को पूरा कर चुके होते हैं, अब आप कहते हो 3 दिन नहीं, अब आपको 3 महीने इंतजार करना होगा। काफ़ी ज़्यादा परेशान करने वाला डिसीजन जो पढ़ने वाले छात्र हैं उनके लिए। लेकिन एक ऐसा वर्ग भी है छात्रों का जो इसको लेकर काफ़ी खुश है कि अब तैयारी का टाइम मिल गया। ऐसे छात्र सिर्फ भ्रम में जी रहे हैं कि उनको ये तैयारी का टाइम मिल गया, इससे उनका भी नुकसान है, पढ़ने वालों को तो है ही है, और वो अपना नुकसान समझ रहे हैं इसीलिए वो परेशान हैं। जो नहीं समझ पा रहे हैं वो इसको लेकर के यहाँ पर खुश हैं। पेपर स्थगित करने का जो डिसीजन है इसका फायदा तभी स्टूडेंट्स का है अगर इस मामले की प्रॉपर तरीके से जांच करवाई जाती है, सीबीआई जांच करवाई जाती है तो ही इसका फायदा है। अदरवाइज इतना बड़ा जो प्रकरण पिछले साल घटित हुआ उसके बाद भी अगर यहां पर ये सारी चीजें हो रही हैं तो क्या गारंटी है आगे नहीं होगी, क्योंकि पिछले साल भी जांच नहीं करवाई गई और अब अगर नहीं करवाई जाती है तो ये पेपर को पीछे करने से मुझे नहीं लगता कोई भी फायदा यहां पर होगा। उत्तराखंड में चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, कोई भी बात अभी समझ में नहीं आ रही है। लेकिन एक बात बहुत अच्छे से जो आपको दिख रही है सामने होते हुए, जो पढ़ने वाले छात्र हैं, कि युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ यहां पर जरूर हो रहा है। एसटीएफ जिसने पूरा पटवारी का जो मामला था उसको उजागर किया, वो क्लीन चिट देता है। उसके बाद आयोग की एक और बैठक होती है, उसमें छात्र भी शामिल होते हैं, कुछ वही छात्र बाहर आकर बताते हैं कि छात्र एकता यहां पर जीत गई, पेपर पोस्टपोन्ड हो गया। क्या इन छात्रों ने वहां पर मांग नहीं करी कि पेपर पोस्टपोन्ड के साथ साथ आप सीबीआई जांच भी करवाएं?
बिना उसके, बिना प्रॉपर जांच के पेपर स्थगन का जो फायदा है वो किसी को नहीं होने वाला। अगर यहाँ पर प्रॉपर जांच करवाई जाती है और प्रॉपर रूल बनाए जाते हैं आयोग के लिए। कई सारे अखबारों में इस तरीके से हेडिंग थी कि अब यहाँ पर मेटल डिटेक्टर के साथ छात्रों की चेकिंग होगी, अब सेंटर में इस तरीके से व्यवस्था की जाएगी। आप कुछ भी व्यवस्था कर लीजिए छात्रों के लिए वहां पर, जब पेपर आयोग से ही लीक होगा तो वहां पर आप चाहे कमांडो खड़े कर दीजिए, कोई फायदा नहीं होने वाला। और इसी को लेकर के जो छात्र बात करने गए थे आयोग से, उनको ये बात करनी चाहिए कि अब सीबीआई जांच भी इसकी कराई जाए, प्रॉपर जांच करवाई जाए, तो ही इसका फायदा छात्रों को मिलेगा। लेकिन अब पीछे कर दिया है, फॉरेस्ट गार्ड का पीछे किया है, बाकी पेपरों को अभी नहीं पीछे किया है। उम्मीद करते हैं वो पेपर पीछे भी नहीं जाएंगे। पटवारी का पेपर आपका 20 से 25 दिन बाद होना है। 12 फरवरी को आपका पटवारी का री एग्जाम है, उसके लिए अब आपको अपना फोकस करना है उस पर। फॉरेस्ट गार्ड का पेपर आपका 9 अप्रैल को होगा। उम्मीद है अब यहां से सारे पेपर पूरी पारदर्शिता के साथ आयोग के द्वारा करवाए जाएं और कोई भी रुकावट इनमें ना आए। बाकी पटवारी भर्ती परीक्षा तो उसके लिए काफी कम समय बचा हुआ है। तो आज की वीडियो में हम उत्तराखंड के 20 इंपॉर्टेंट MCQs को यहाँ पे कवर करेंगे, जो हमारी सीरीज है Uttarakhand gk mcq सीरीज। ये हमारी इस सीरीज का उनब्बेवां पार्ट होगा। अगर आपने इससे पहले के पार्ट्स को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, मेरी यादों का पहाड़ किसकी आत्मकथा है? तो काफी फेमस रचना है, काफी फेमस आत्मकथा है मेरी यादों का पहाड़, और ये रचना है देवेंद्र मेवाड़ी की। देवेंद्र मेवाड़ी जो है नैनीताल जनपद से रिलेटेड हैं। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट रचनाएं जो पेपरों में आती रहती है, जैसे सूरज के आंगन में, विज्ञान जिनका ऋणी है, इसके अलावा पशुओं की प्यारी दुनिया, ये सारी रचनाएं किसकी हैं? देवेंद्र मेवाड़ी। हाल ही में इनको 2021 के लिए बाल साहित्य अकेडमी पुरस्कार भी मिला है इनकी रचना नाटक में विज्ञान के लिए, तो इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, कुमाऊं की किस बोली पर नेपाली भाषा का प्रभाव देखने को मिलता है? तो कुमाऊं की बोलियां, कुमाऊं की भाषा, इनके ऊपर भी हमने डिटेल में बात करी है। दो क्वेश्चन बनते हैं, दो बोलियां कुमाऊं की, एक में नेपाली भाषा का प्रभाव देखने को मिलता है और एक में तिब्बती भाषा का। नेपाली भाषा का प्रभाव हमें अस्कोटी में देखने को मिलता है और तिब्बती भाषा का प्रभाव जौहारी बोली में देखने को मिलता है। ये दोनों भी आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, किस वर्ष कुमाऊं प्रभाग को इलाहाबाद हाईकोर्ट के सीधे न्याय अधिकार में किया गया था? तो कुमाऊं जो प्रभाग है, कुमाऊं जो कमिश्नरी है, यहां का जो पहले कुमाऊं कमिश्नर होता था वही पूरी तरीके से जज होता था। इस कुमाऊं कमिश्नरी को इलाहाबाद हाईकोर्ट के क्षेत्र में, अधिकार क्षेत्र में, न्याय अधिकार क्षेत्र में कब लाया गया? ये लाया गया 1926 में। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड युवा परिषद का गठन कब किया गया था? तो उत्तराखंड युवा परिषद, इसको लेकर भी आपसे दो बातें पूछी जाती हैं। पहला, इसका गठन कब हुआ, आप बताते हैं 1976। और दूसरा क्वेश्चन बनता है, इस परिषद ने संसद का घेराव कब किया? तो इन्होंने संसद का घेराव किया था 1978 में। दोनों वर्ष आपके लिए महत्वपूर्ण है। छात्र परिषद बनती है आपकी 76 में, उत्तराखंड युवा परिषद, और 78 में ये संसद का घेराव करते हैं। ठीक है, अगला है, किस वर्ष देहरादून में रेशम कीट पालन फर्म की स्थापना की गई थी? तो रेशम कीट पालन फर्म ये आपके देहरादून में है और देहरादून के प्रेमनगर में है और इसकी स्थापना 1958 में की गई थी। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। रेशम और उत्तराखंड को लेकर के आपसे दो बातें और पूछी जाती हैं, उनको भी आपने याद करना है। पहला, कुमाऊं में रेशम के कारखाने किसके काल में लगे या किसने लगवाए, कौन सा चंद राजा था? तो आप सभी जानते हैं चंद वंश का चौथा राजा इंद्रचंद, इसी के काल में कुमाऊं में रेशम के कारखाने लगे, इसी ने लगवाए। और दूसरा क्वेश्चन, चंद काल में जो रेशम के कारीगर होते थे, जो रेशम बुनकर होते थे, उनको क्या कहा जाता था? उनको कहा जाता था पटुआ। इसको भी याद करेंगे। और एक प्रथा थी पटरंग वाली प्रथा, जो रेशम उत्पादन से संबंधित थी। ठीक है, नेक्स्ट है, कागज की नाव निबंध संग्रह किसकी रचना है? तो कागज की नाव एक निबंध संग्रह है और ये रचना है शैलेश मटियानी की। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। शैलेश मटियानी को लेकर भी आपसे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं। इनकी एक रचना कागज की नाव, इसके अलावा बोरीबली टू बोरी बंदर, मुठभेड़, चंद औरतों का शहर, बावन नदियों का संगम, उगते सूर्य की किरण, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उगते सूर्य की किरण, चंद औरतों का शहर और मुठभेड़, ये पेपर में पूछी गई है। तो ये सारे उपन्यास किसके हैं? शैलेश मटियानी के, और ये इनका निबंध संग्रह है कागज की नाव। ठीक है, शैलेश मटियानी का मूल नाम था रमेश चंद्र मटियानी और इनके नाम पर एक अवार्ड दिया जाता है शिक्षकों के लिए, शैलेश मटियानी पुरस्कार। क्वेश्चन बनती हैं, दो क्वेश्चन बनती हैं। पहला, शैलेश मटियानी पुरस्कार किसे दिया जाता है? यह दिया जाता है शिक्षकों को। और दूसरा, शैलेश मटियानी पुरस्कार की शुरुआत कब की गई? शुरुआत होती है 2009 से। ठीक है, शैलेश मटियानी ने उपन्यास रचनाओं के अलावा कुछ पत्रिकाओं का भी संपादन किया, जिसमें इनकी दो इंपॉर्टेंट पत्रिका आती है। एक आती है विकल्प। क्वेश्चन बनता है, विकल्प पत्रिका के संपादक कौन थे? शैलेश मटियानी। और दूसरी आती है जनपक्ष। जनपक्ष के भी कौन थे? शैलेश मटियानी। इसको आपने याद करना है। ठीक है, यहां से भी क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट है हमारा, सोनप्रयाग में किन नदियों का संगम होता है? तो देखिए सोनप्रयाग में आपकी मंदाकिनी और बासुकी नदी का संगम हो जाता है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। सोनप्रयाग आपके रुद्रप्रयाग में है, ठीक है, और यहां पर मंदाकिनी और बासुकी नदी का संगम हो जाता है। जो सूर्य प्रयाग है वो भी आपके रुद्रप्रयाग में पड़ता है और सूर्य प्रयाग में मंदाकिनी और लस्सर नदी का, इसे कहीं पर लस्तर भी लिखा गया है, तो लस्सर नदी का संगम होता है मंदाकिनी से, वो सूर्य प्रयाग में होता है। सोनप्रयाग में मंदाकिनी और बासुकी नदी का संगम होता है, ठीक है। और इसी सोनप्रयाग को स्वर्ण प्रयाग बोला गया है, जो कालिदास की रचना है कुमार संभव में। तो ये क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड का इतिहास किसकी पुस्तक है? तो उत्तराखंड का इतिहास, टिहरी का इतिहास, उत्तराखंड यात्रा दर्शन, काफी फेमस किताबें, ये रचना है शिव प्रसाद डबराल की। ऑप्शन डी सही आंसर होगा, ठीक है। दो तीन बातें जो हम हमेशा करते हैं, अगर आपसे पूछेगा कुमाऊं का इतिहास किसकी रचना है, बद्रीदत्त पांडे। गढ़वाल का इतिहास ये किसकी रचना है, हरिकृष्ण रतूड़ी। और अगर पूछेगा टिहरी का इतिहास, इसके अलावा उत्तराखंड का इतिहास, इसके अलावा उत्तराखंड यात्रा दर्शन, ये सारी रचनाएं किसकी हैं, शिव प्रसाद डबराल की। तो इनको आपने याद करना है। शिव प्रसाद डबराल की बात करते हैं, इनको लेकर एक और क्वेश्चन बनता है, जो इनकी रचना है उत्तराखंड का इतिहास, ठीक है, ये वाली कितने खंडों में लिखी है, कितने भाग में लिखी है, ये क्वेश्चन भी पेपर में बना है। तो इन्होंने इस रचना को 12 भागों में लिखा है, इसे भी आपको याद करना है। इन रचनाओं के अलावा गोरा बादल, महाराणा संग्राम सिंह, राष्ट्र रक्षा काव्य, अतीत स्मृति, संघर्ष समिति, गढ़वाली मेघदूत, ये सारी रचनाएं किसकी हैं, शिव प्रसाद डबराल। शिव प्रसाद डबराल को उत्तराखंड का एनसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है और बाण भट्ट से इनकी तुलना की जाती है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, वर्ष 1932 में किसकी अध्यक्षता में अल्मोड़ा में कुमाऊं युवक सम्मेलन आयोजित किया गया था? तो देखिए कुमाऊं युवक सम्मेलन ये आपके अल्मोड़ा में हुआ 1932 में और इसकी अध्यक्षता इंद्र सिंह नयाल के द्वारा की गई। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। सुंदरलाल बहुगुणा को पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया था? तो देखिए सुंदरलाल बहुगुणा इनको पद्म विभूषण दिया गया था 2009 में। ऑप्शन डी यहां पे सही आंसर हो जाएगा, पूछा जा सकता है। राज्य का पहला इंटरनेट एक्सचेंज किस जनपद में स्थापित किया गया है?
तो देखिए, राज्य का जो पहला इंटरनेट एक्सचेंज है इसे नवंबर 2021 में स्थापित किया गया था और ये आपके देहरादून में स्थापित किया गया है। ठीक है, पूरे देश का ये 10वां इंटरनेट एक्सचेंज है और उत्तराखंड का पहला है। क्वेश्चन बन सकता है, राज्य का दूसरा इंटरनेट एक्सचेंज कहां स्थापित किया जाएगा? तो दूसरा वाला नैनीताल में स्थापित किया जाएगा। ठीक है, पहला देहरादून, दूसरा नैनीताल। नेक्स्ट है, राज्य में एम्स का सैटेलाइट सेंटर कहां बनाया गया है? तो जो एम्स है आपके ऋषिकेश में स्थित है, आपका अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान जिसे हम शॉर्ट में एम्स कहते हैं। एम्स का एक सैटेलाइट सेंटर खोला जा रहा है और ये आपके उधम सिंह नगर के किच्छा में इसे खोला जाएगा। ठीक है, पीएम मोदी ने पिछले साल 30 दिसंबर 2021 में इसका यहां पर शिलान्यास किया था, इसका उद्घाटन उन्होंने यहां पर किया था। तो इसे आपने याद करना है, कहां होगा एम्स का सैटेलाइट सेंटर, काफी इंपॉर्टेंट है। एम्स आपके ऋषिकेश में है, लेकिन जो इसका सैटेलाइट सेंटर है वो उधम सिंह नगर के किच्छा में खोला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो काफी फेमस योजना है ये उत्तराखंड सरकार की मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना, और इस योजना की जो शुरुआत करी गई थी ये करी गई थी 30 अक्टूबर 2021 को इसे शुरू किया गया था। ठीक है, अमित शाह यहां आए थे उत्तराखंड में और उनके द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना कब शुरू हुई? 2021 30 अक्टूबर। शुरुआत में इसे केवल 4 जिलों में शुरू किया गया था, जैसे हमने पहले भी बात करी है, जो 4 जिले थे पौड़ी, इसके अलावा रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा और चंपावत। शुरुआत में केवल 4 जिलों में और 2022 जून में इसको बाकी के जो 7 पहाड़ी जिले हैं उनमें भी लागू कर दिया गया। तो टोटल कितने जिलों में उत्तर मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना लागू है? 11 जिलों में, जो पर्वतीय जिले हैं, पहाड़ी जिले हैं। आप जानते हैं 2 जिले उत्तराखंड में मैदानी हैं, वहां पर ये लागू नहीं है। कौन-कौन है? उधम सिंह नगर और हरिद्वार। ठीक है, नेक्स्ट है गोपेश्वर त्रिशूल लेख में किस भाषा का प्रयोग हुआ है? तो गोपेश्वर त्रिशूल लेख में जो भाषा का इस्तेमाल किया गया है ये संस्कृत भाषा का इस्तेमाल किया गया है। देखिए, राज्य में गोपेश्वर से त्रिशूल लेख मिले हैं, इसके अलावा उत्तरकाशी के पुरोला से भी हमें त्रिशूल लेख मिले हैं। जो गोपेश्वर से मिले हैं इसमें आपकी संस्कृत भाषा का इस्तेमाल है और जो लिपि है इसकी वो ब्रह्म लिपि है। जबकि जो पुरोला उत्तरकाशी से मिले हैं इनको लेकर एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये किस लिपि में लिखे गए हैं? ये शंख लिपि में लिखे गए हैं। तो इसको भी आपने याद करना है। इनकी लिपि है ब्रह्म लिपि जो गोपेश्वर में है, और जो वहां से मिले हैं उनकी लिपि है शंख लिपि। ठीक है।
नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति के तहत प्राथमिक कक्षाओं को क्या नाम दिया गया है? तो नई शिक्षा नीति के तहत उत्तराखंड में जो प्राइमरी कक्षाएं हैं, प्राथमिक कक्षाएं हैं, इनको बाल वाटिका नाम दिया गया है। ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे आपने ध्यान रखना है, ठीक है। पूछा जा सकता है, करंट का काफी अच्छा क्वेश्चन है। कल्पनाथ फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? तो देखिए कल्पनाथ फूलों की घाटी ये आपके बद्रीनाथ क्षेत्र में स्थित है, यानी चमोली जनपद में स्थित है आपकी कल्पनाथ फूलों की घाटी। चमोली में कुछ इंपॉर्टेंट फूलों की घाटी है जिसमें आपकी फेमस तो आती ही है फूलों की घाटी वाली, एक और आती है चिनाब घाटी, ठीक है। इसे फूलों की घाटी जैसी दूसरी घाटी बोला जाता है, फूलों की घाटी से इसकी तुलना होती है, ये भी आपके चमोली में है। सोल घाटी ये भी आपके चमोली में है। कल्पनाथ फूलों की घाटी ये भी चमोली में है। हेलंग घाटी ये भी आपके चमोली में है। उर्गम घाटी, मंडल घाटी, नीति घाटी, ये सारी घाटियां आपकी कहाँ हैं? आपके चमोली जनपद में स्थित हैं, ठीक है। निजमुला घाटी भी आपके चमोली जनपद में पड़ती है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, देहरादून स्थित लखवाड़ परियोजना किस नदी पर बनी हुई है? तो देखिए लखवाड़ परियोजना, पहला क्वेश्चन तो यही हो गया, कहाँ स्थित है? आपके देहरादून में है। और लखवाड़ परियोजना को 2008 में राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया था, इसको भी याद करेंगे। और ये आपके यमुना नदी पर बनी हुई है, ठीक है। यमुना नदी पर बनी है लखवाड़ परियोजना, देहरादून में है। 2008 में इसे राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया। देहरादून में ही यमुना नदी पर ही कुछ और परियोजनाएं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे खोदरी परियोजना, ये भी यमुना पर है, देहरादून में है। ढालीपुर परियोजना, ठीक है, इसके अलावा ढकरानी परियोजना, और इसके अलावा लखवाड़ हमने देखा, एक काफी इंपॉर्टेंट है, पिछले साल पेपर में भी आई थी, ब्यासी जल विद्युत परियोजना। ये सारी परियोजनाएं आपकी यमुना नदी पर हैं, देहरादून जनपद में स्थित हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अन्नपूर्णा शिखर कहाँ, किस जनपद में स्थित है? तो अन्नपूर्णा शिखर की अगर हम बात करते हैं, अन्नपूर्णा शिखर आपके चंपावत जिले में स्थित है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। जो अन्नपूर्णा शिखर है ये आपके चंपावत में है। इसी शिखर पर एक मंदिर है, पूर्णागिरी मंदिर, जहां पर एक मेला लगता है, पूर्णागिरी मेला। क्वेश्चन बनता है पूर्णागिरी का फेमस मेला कहाँ लगता है? आप बताएंगे चंपावत में अन्नपूर्णा शिखर पर लगता है, ठीक है। एक पेपर में क्वेश्चन बना था, ये पूर्णागिरी मेला किस अवसर पे लगता है? तो यह मेला चैत्र नवरात्र के अवसर पे लगता है, ठीक है। इसको भी आपने याद करना है। कहाँ लगता है? चंपावत में अन्नपूर्णा शिखर पर लगता है, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा मेला चमोली जनपद में लगता है? तो देखिए इनमें से कौन सा मेला है जो चमोली जनपद में लगता है उसको देखते हैं। हरियाली पूरा मेला की बात करें, हरियाली पूरा मेला आपके नौटी गांव में लगता है, यानी चमोली जनपद में लगता है। ठीक है, जाख मेला की बात करें तो ये आपके गुप्त काशी में लगता है, यानी रुद्रप्रयाग में लगता है। हरियाली मेला की बात करें तो ये आपके नैनीताल में लगता है। तो क्लियरली आप देख सकते हैं चमोली में लगता है हरियाली पूरा मेला। हरियाली को लेकर के दो तीन बातें हमेशा मैं आपको क्लियर करते हुए चलता हूं। अगर आपसे पूछा जाएगा हरियाली पूरा मेला तो आप चमोली बताएंगे। अगर आपसे सिर्फ हरियाली मेला पूछा जाएगा तो आप नैनीताल बताएंगे, और अगर आपसे हरियाली देवी मंदिर पूछा जाएगा तो आप रुद्रप्रयाग बताएंगे। इन तीनों को आपने याद करना है, इनको लेकर आपसे क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है Uttarakhand gk mcqs भाग 89, जिसमें हमने 20 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को यहाँ पे कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.